फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल अब पढ़ेगा इंडिया में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो हम लोगों ने Bihar daroga प्रारंभिक परीक्षा 2021 के लिए एक Bihar si स्पेशल टेस्ट जो कि टॉपिक वाइज फॉर्म में हम लोगों ने स्टार्ट कर रखा है, उस सीरीज में आज आगे बढ़ते हुए हम लोग देखेंगे Test series नंबर तेरह। तेरह में अभी हम लोग आधुनिक भारत के इतिहास के टॉपिक को देख रहे हैं। इससे पहले हम लोग जो बारह वीडियो हैं उसमें से दस में हम लोग प्राचीन भारत और मध्यकालीन भारत ख़त्म कर चुके थे और ग्यारह और बारहवां जो वीडियो था उसमें हम लोग आधुनिक भारत के इतिहास के क्रम का कुछ पार्ट जो है वो हम लोग कंप्लीट किए थे। तो ये सब भी अगर आप नहीं देखें तो जाकर प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। ये आपके आगामी जो आने वाले एग्जाम्स हैं, खास करके Bihar daroga और बीपीएससी, इन दोनों एग्जाम्स के लिए काफ़ी लाभदायक साबित होगा। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप जाकर टेलीग्राम में सर्च कर सकते हैं अब पढ़ेगा इंडिया, और वहाँ जो ग्रुप आएगा वो इसको आप ज्वाइन कर लीजिए। आज का जो हमारा Test series है वो है Test series नंबर तेरह, और आज हम लोग आधुनिक भारत के इतिहास के क्रम में देखेंगे आधुनिक भारत में शिक्षा का विकास, आधुनिक भारत में प्रेस का विकास, सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलन और राजनीतिक संस्थाएं पर आधारित कुछ क्वेश्चंस को। सबसे पहला क्वेश्चन कह रहा है कि लॉर्ड मैकाले जो है वो संबंधित हैं, तो लॉर्ड मैकाले जो है वो अंग्रेजी शिक्षा से संबंधित हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, अंग्रेजी शिक्षा से। लॉर्ड मैकाले जो था वो भारतीय संस्कृति को अंधविश्वासों का खान मानता था। आगे कह रहा है कि भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव जो है वो किससे पड़ी? तो भारत में आधुनिक शिक्षा की नींव के प्रणाली जो है वो अठारह सौ पैंतालीस के मैकाले के स्मरण पत्र से। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, मैकाले के स्मरण पत्र से। मैकाले जो था वो भारतीय रीति रिवाजों के लिए अपना तिरस्कार जो है वो व्यक्त किया था और उसने यह कहा था कि यूरोप के एक अच्छे पुस्तकालय की एक अलमारी जो है, एक अलमारी का एक कक्ष जो है वो भारत और अरब के समस्त साहित्य से अधिक मूल्यवान है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किसके शासनकाल में भारत में अंग्रेजी शिक्षा आरंभ की गई थी? तो यह किसके शासनकाल में किया गया था? यह किया गया था लॉर्ड विलियम कैवेंडिश बेंटिक। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A, Lord William Bentinck. इसका टेन्योर कब से कब तक था? इसका टेन्योर था अठारह सौ अट्ठाईस से लेकर अठारह सौ पैंतीस तक, और फिर अठारह सौ पैंतीस में ही लॉर्ड मैकाले के प्रस्ताव को स्वीकृत करके भारत में अंग्रेजी का उच्च शिक्षा, अंग्रेजी को उच्च शिक्षा का माध्यम मान लिया गया था। आगे कह रहा है कि भारत में प्रथम तीन विश्वविद्यालय कलकत्ता, मद्रास, बम्बई की स्थापना जो है वो किस वर्ष में हुई थी? तो इसकी स्थापना जो है वो अठारह सौ सत्तावन में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, अठारह सौ सत्तावन में। देखिए अठारह सौ चौवन का जो चार्ल्स वुड के डिस्पैच, इसी को आधार बनाकर लंदन विश्वविद्यालय की तर्ज पर ब्रिटिश भारत में तीन विश्वविद्यालय कलकत्ता, मद्रास और बम्बई की स्थापना जो है वो अठारह सौ सत्तावन में किया गया था।
आगे कह रहा है कि किसके सतत प्रयत्नों से बम्बई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी? तो यह जो है वो डॉक्टर के करबे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A B doctor K Karve. और कब किया गया था प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना? 1916 में। एक चीज़ और याद रखिएगा, डी के करबे के द्वारा, डी के करबे के द्वारा कि अठारह सौ छियानवे में इन्होंने पूना में विधवा गृह की भी स्थापना किए थे। आगे कह रहा है कि निम्नलिखित कॉलेजों में सर्वप्रथम किसकी स्थापना हुई थी? तो देखिए हिंदू कॉलेज कलकत्ता की बात कीजिएगा तो इसकी स्थापना 1817 में, दिल्ली कॉलेज की बात कीजिएगा तो 1824 में, मेयो कॉलेज की बात कीजिएगा तो 1875 में, और कहाँ? अजमेर में, ध्यान रखिएगा। और मुस्लिम एंग्लो एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज भी 1875 में अलीगढ़ में। तो सबसे पहले यहाँ पूछ रहा है तो आपका जो सही आंसर होगा वो होगा Hindu college Calcutta. Next question कह रहा है कि डेविड हेयर और अलेक्जेंडर डफ के साथ मिलकर निम्नलिखित में से किसने कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी? तो किसने किया था? राजा राम मोहन राय ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D Raja Ram Mohan Roy ने। और कब किया था? तो 1817 में किया था। राजा राम मोहन राय से याद रखिएगा, इन्होंने 1815 में आत्मीय सभा, 1825 में वेदांत कॉलेज और 1828 में ब्रह्म समाज की भी स्थापना किया था। आगे कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने भारतीय विश्वविद्यालयों में धार्मिक शिक्षा के लिए प्रबल रूप से वकालत की थी? तो यह किसने किया था? मदन मोहन मालवीय ने किया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है option number D Madan Mohan Malviya ने। मदन मोहन मालवीय से याद रखिएगा, इन्होंने 1915 में हिंदू महासभा का गठन भी किया था। आगे कह रहा है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास निम्न में से किसने किया था? तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास जो है वो लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C Lord Hardinge द्वितीय। इसका टेन्योर कब से कब तक था? इसका टेन्योर था 1910 से लेकर 1916 तक और इसे बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का कुलाधिपति भी नियुक्त किया गया था। आगे कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम निम्नलिखित में से किसे सर्वप्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय घोषित किया गया था? तो सर्वप्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय जो है वो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C B H U Varanasi. ध्यान रखिएगा इसकी स्थापना का जो श्रेय है वो 1916 में मदन मोहन मालवीय को जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत का पहला समाचार पत्र था। तो भारत का पहला समाचार पत्र कौन था? बंगाल गजट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A Bengal Gazette. आप लोगों ने पढ़ ही रखा होगा कि 1780 ईस्वी में जेके हिक्की के द्वारा बंगाल गजट नामक समाचार पत्र जो है वो प्रकाशित करना शुरू किया गया था।
आगे कह रहा है कि निम्न में से किसने सर्वप्रथम प्रेस सेंसरशिप लागू की थी? तो प्रेस सेंसरशिप सर्वप्रथम जो है वो लॉर्ड बेलेजली के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A Wellesley. Wellesley का टेन्योर कब से कब तक था? इसका टेन्योर था सत्रह सौ अंठानवे से लेकर अठारह सौ पाँच तक। बेलेजली से याद रखिएगा इसने सहायक संधि की पद्धति शुरू की थी, स्वयं को बंगाल का शेर कहता था और इसने फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना भी किया था। आगे कह रहा है कि 1878 का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किसने रद्द कर दिया था? यहाँ पूछ रहा है किसने रद्द कर दिया था। पहले तो ये याद रखिए कि 1878 में लगाया था लॉर्ड लिटन ने और हटाया था लॉर्ड रिपन ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A Lord Ripon. Lord Ripon का टेन्योर था 1880 से लेकर अठारह सौ चौरासी और यह जो है वो अठारह सौ बेरासी में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को रद्द कर दिया था। आगे कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का प्रवर्तन किया था? तो किसने किया था? लॉर्ड लिटन ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A Lord Lytton ने। लॉर्ड लिटन का जो टेन्योर है वो है अठारह सौ छिहत्तर से लेकर अठारह सौ अस्सी और फिर इसके बाद आता है लॉर्ड रिपन जो कि अठारह सौ अस्सी से लेकर अठारह सौ चौरासी तक रहता है और अठारह सौ बेरासी में इस एक्ट को ख़त्म कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किस गवर्नर जनरल के समय भारतीय भाषा प्रेस अधिनियम समाप्त किया गया था? तो किसके समय? लॉर्ड रिपन के समय। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A Lord Ripon. Lord Ripon जो था वो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को समाप्त तो किया ही था, साथ ही साथ इसने सिविल सेवा में प्रवेश की अधिकतम आयु जो है वो उन्नीस वर्ष से बढ़ाकर इक्कीस वर्ष कर दिया था। स्थानीय स्वशासन की शुरुआत भी इसी के द्वारा किया गया था और अठारह सौ इक्यासी में सर्वप्रथम नियमित जनगणना भी लॉर्ड रिपन के शासनकाल में ही हुआ था। आगे कह रहा है कि पत्रकार के कर्तव्य का निर्वहन करते हुए जेल जाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो उनका नाम था बाल गंगाधर तिलक। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है option number A Bal Gangadhar Tilak. इनसे जो कुछ नाम है वो हमेशा याद रखना होगा आपको, जैसे कि केसरी, द मराठा, गीता रहस्य, ये सब का संबंध जो है वो बाल गंगाधर तिलक से ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार जो है वो किसने शुरू किया था? तो फ्री हिंदुस्तान अखबार जो है वो तारकनाथ दास के द्वारा शुरू किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है option number D Taraknath Das. और कलकत्ता में विवेकानंद सोसाइटी की भी स्थापना जो है वो तारकनाथ दास के द्वारा ही किया गया था। आगे कह रहा है कि फारसी साप्ताहिक मिरातुल अखबार को प्रकाशित करते थे। मिरातुल जो था वो 1822 में प्रथम फारसी पत्रिका था और इसको प्रकाशित करते थे राजा राम मोहन राय। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B Raja Ram Mohan Roy. Raja Ram Mohan Roy से याद रखिएगा इन्हें भारतीय पत्रकारिता का अग्रदूत भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि 1880 के दशक में इंडियन मिरर अखबार का प्रकाशन कहाँ से होता था? तो इंडियन मिरर अखबार का प्रकाशन जो है वो कलकत्ता से। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी कलकत्ता से। इंडियन मिरर की स्थापना का श्रेय जो है वो देवेंद्र नाथ टैगोर और मनमोहन घोष को है और केशव चंद्र सेन तथा नरेंद्र नाथ सेन जो है वो इसके संपादकीय विभाग में थे।
आगे कह रहा है कि गदर पत्र का प्रथम अंक निम्नलिखित में से किस भाषा में प्रकाशित हुआ था? तो यह उर्दू में हुआ था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, उर्दू में। आगे कह रहा है कि अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना किसने की थी? तो अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना जो है वो शिशिर कुमार घोष के द्वारा 1868 में कलकत्ता में किया गया था। क्लियर है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D, Sisir Kumar Ghosh. लेकिन अमृत बाजार पत्रिका से जो याद रखने वाली बात है वो ये याद रखिएगा कि प्रारंभ में यह पत्रिका जो था वो बंगाली भाषा में प्रकाशित होता था, लेकिन 1878 में जो देसी भाषा प्रेस अधिनियम आया था उससे बचने के लिए यह रातों रात अंग्रेजी भाषा में रूपांतरित हो गया था। आगे कह रहा है कि लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की सेवा के उद्देश्य से कौन सा समाचार पत्र प्रारंभ किया था? तो कौन सा समाचार पत्र? केसरी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, केसरी। और कब? 1881 में। और कहाँ से? तो बम्बई से, ध्यान रखिएगा। वहीं एक चीज याद रखिएगा, तिलक के संपादक बनने से पहले अगरकर और केलकर के द्वारा केसरी और मराठा का संपादन जो है वो किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि क्रांतिकारी काल की निम्नलिखित लोकप्रिय पत्रिकाओं में से कौन अनेक कारणों से कांग्रेस की आलोचना करती थी? तो यह कौन करता था? कह रहा है क्रांतिकारी काल में निम्नलिखित लोकप्रिय पत्रिकाओं में से, तो बंगवासी भी, केसरी भी और काल भी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से किसने सोम प्रकाश नामक समाचार पत्र शुरू किया? तो सोम प्रकाश नामक समाचार पत्र जो है वो ईश्वर चंद्र विद्यासागर के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है option number B, Ishwar Chandra Vidyasagar के द्वारा। सोम प्रकाश से ध्यान रखिएगा 1859 में ये प्रथम बंगला समाचार पत्र था जो राजनीति से जुड़ा हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न अखबारों में से कौन सा जो था वो मुख्यतः उदारवादियों की नीतियों का प्रचारक था? तो यह था लीडर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है option number B, Leader. Next question कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस भाषा में दी इंडियन ओपिनियन पत्र नहीं छापा जाता था? तो द इंडियन ओपिनियन पत्र जो है वो उर्दू में नहीं छापा जाता था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D. Indian Opinion जब महात्मा गांधी के द्वारा दक्षिण अफ्रीका से वर्ष 1903 में प्रारंभ किया गया था। हाँ, महात्मा गांधी के द्वारा 1903 में ही प्रारंभ किया गया यह पत्रिका था, जिसके प्रथम संपादक जो थे वो मनसुख लाल नजर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक साप्ताहिक के रूप में यंग इंडिया का शुभारंभ किया था। तो एक साप्ताहिक के रूप में यंग इंडिया का शुभारंभ जो है वो होम रूल पार्टी के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है option number A. Home rule से आप लोग भली भांति परिचित होंगे। दो डेट आप लोगों को याद होगा, एक याद होगा अप्रैल 1916 जिसमें पूना में बाल गंगाधर तिलक के द्वारा, और एक याद आप लोगों को होगा सितंबर 1916 जो कि मद्रास में एनी बेसेंट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीयों के द्वारा अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र कौन था? तो वो था अंग्रेजी भाषा में यहाँ पूछ रहा है, ध्यान रखिएगा। तो अंग्रेजी भाषा में था हिंदू पैट्रियट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A, Hindu Patriot. और इसका प्रकाशन जो है वो सर्वप्रथम अठारह सौ तिरपन में हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि नील नील आंदोलन का जमकर समर्थन करने वाले हिंदू पैट्रियट के संपादक कौन थे? तो हिंदू पैट्रियट के संपादक थे हरीश चंद्र मुखर्जी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B, Harish Chandra Mukherjee. देखिए हिंदू पैट्रियट के अगर अभी हम लोगों ने देखा था कि हिंदू पैट्रियट का प्रकाशन जो है वो अठारह सौ तिरपन में हुआ था, तो पहले के दो वर्ष मतलब अठारह सौ तिरपन से लेकर अठारह सौ पचपन में बात कीजिएगा तो हिंदू पैट्रियट के संपादक थे गिरीश चंद्र घोष, और फिर अठारह सौ पचपन में हरीश चंद्र मुखर्जी जो है वो इसके संपादक हो गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि अंग्रेजी साप्ताहिक वंदे मातरम के साथ निम्नलिखित में से किसने अपने आप को संबंध किया? तो किसने किया? अरविंद घोष ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A, Aurobindo Ghosh. Aurobindo Ghosh से याद रखिएगा लाइफ डिवाइन, कर्मयोगी, युगांतर, सावित्री, ये सब का संबंध जो है वो अरविंद घोष से है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस अखबार का प्रकाशन पटना से होता था? तो पटना से होता था इंडियन नेशन का। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A, Indian Nation का। और इंडियन नेशन का प्रकाशन जो है वो उन्नीस सौ इकतीस में दरभंगा के महाराज जो कामेश्वर सिंह थे उनके द्वारा किया गया था। आगे कह रहा है कि स्वदेश वाहिनी के संपादक थे, तो स्वदेश वाहिनी के संपादक थे रामकृष्ण पिल्ले। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। आगे कह रहा है कि अंग्रेजी पत्र जो इंडिपेंडेंट था वो जुड़ा था, तो अंग्रेजी पत्र इंडिपेंडेंट जो था वो मोतीलाल नेहरू से जुड़ा था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। आगे कह रहा है कि कानपुर से प्रकाशित किस समाचार पत्र के माध्यम से विजय सिंह पाथिक ने बिजौलिया आंदोलन को समूचे भारत में चर्चा का विषय बना दिया था? तो यह किससे? प्रताप से। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। यह प्रताप जो था वो गणेश शंकर विद्यार्थी का एक पत्रिका था, समाचार पत्र था। कह रहा हरिजन के प्रारंभकर्ता थे, तो हरिजन के प्रारंभकर्ता कौन थे? गांधी जी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। गांधी जी जो थे वो साप्ताहिक समाचार पत्रों के रूप में हरिजन जो है वो अंग्रेजी में, हरिजन बंधु गुजराती में और हरिजन सेवक जो है वो हिंदी में प्रारंभ किए थे। आगे कह रहा मराठी पाचिक बहिष्कृत भारत किसने आरंभ किया था? तो बहिष्कृत भारत जो है वो भीमराव अंबेडकर के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है option number B, Bhimrao Ambedkar. आगे कह रहा बहिष्कृत भारत पत्रिका से संबंधित है, तो अभी हम लोगों ने देखा कौन, तो बी आर अंबेडकर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। आगे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक जर्नल जो था वो अबुल कलाम आज़ाद द्वारा प्रकाशित है? तो अबुल कलाम आज़ाद द्वारा प्रकाशित है अल हिलाल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A, Al Hilal. Al Hilal जो है वो उन्नीस सौ बारह में उर्दू में प्रकाशित होता था। फिर उन्नीस सौ चौदह में अल हिलाल पर प्रेस एक्ट के तहत प्रतिबंध लगा दिया गया था। आगे कह रहा है कि वर्ष उन्नीस सौ बीस में लाहौर से लाजपत राय द्वारा उर्दू का कौन सा समाचार पत्र जो है वो आरंभ किया गया था? तो लाहौर में वंदे मातरम शुरू किया गया था लाज, लाला लाजपत राय के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, वंदे मातरम। एक और याद रखिएगा, एक और अंग्रेजी साप्ताहिक भी था दी पीपुल, वो भी शुरू किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से किस वर्ग को सर्वप्रथम पश्चिमी सभ्यता ने प्रभावित किया था? तो पश्चिमी सभ्यता जो है वो सर्वप्रथम शिक्षित हिंदू मध्यम वर्ग को ही प्रभावित किया। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। आगे कह रहा है कि किसको भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है? तो भारतीय पुनर्जागरण का पिता जो है वो राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, Raja Ram Mohan Roy. देखिए, भारतीय पुनर्जागरण का पिता, भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर, अतीत और भविष्य के मध्य सेतु, भारतीय राष्ट्रवाद का जनक, आधुनिक भारत का पिता, यह सब जो है वो राजा राम मोहन राय को ही कहा जाता है। आगे कह रहा है भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर किसे माना जाता है? अभी हम लोगों ने देखा ये किसको, राजा राम मोहन राय को ही कहा जाता है। भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर हो, प्रथम आधुनिक पुरुष हो, युगदूत हो, यह सब जो है वो राजा राम मोहन राय को ही कहा जाता है। आगे कह रहा भारत का प्रथम आधुनिक पुरुष किसे माना जाता है? तो किसको, राजा राम मोहन राय को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C, Raja Ram Mohan Roy को। आगे कह रहा है राजा राम मोहन राय द्वारा संस्थापित प्रथम संस्था कौन थी? तो प्रथम संस्था थी आत्मीय सभा, और कब इसकी स्थापना हुई थी? 1815 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन जो है वो आत्मीय सभा के संस्थापक थे? तो आत्मीय सभा के संस्थापक कौन थे? राजा राम मोहन राय। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। और कब हुई थी आत्मीय सभा की स्थापना? 1815 में हुई थी। वहीं 1825 में फिर इन्होंने वेदांत कॉलेज की स्थापना भी किया था और 1828 में इन्होंने ब्रह्म समाज की भी स्थापना किया था। आगे कह रहा है ब्रह्म समाज की स्थापना की थी, तो ब्रह्म समाज की स्थापना जो है वो राजा राम मोहन राय, और कब? 1828 में। आगे कह रहा है राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी, तो कब किया गया था? 1828 में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, 1828 में। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भारतीय ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? तो भारतीय ब्रह्म समाज के संस्थापक थे केशव चंद्र सेन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है option number C, Keshav Chandra Sen. Next question कह रहा है कि राजा राम मोहन राय को राजा उपाधि जो है वो किसने दिया था? तो राजा उपाधि इनको अकबर द्वितीय ने दिया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, अकबर द्वितीय ने। इन्हीं के लिए ये पेंशन बढ़वाने गए थे, आप लोगों को याद ही होगा। राजा राम मोहन राय की समाधि है, तो राजा राम मोहन राय की समाधि जो है वो ब्रिस्टल इंग्लैंड में है। इनकी मृत्यु कब हुई थी? इनकी मृत्यु हुई थी 27 दिसंबर 1833 को। आगे कह रहा है ब्रह्म समाज का सिद्धांत जो है वो आधारित है। तो ब्रह्म समाज का सिद्धांत जो है वो एक देव देववाद पर आधारित है, मतलब कि ब्रह्म समाज जो था वो सार्वभौम ईश्वर की उपासना पर बल दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि राजा राम मोहन राय ने निम्न में से किसका विरोध नहीं किया था? तो इन्होंने पाश्चात्य शिक्षा का विरोध नहीं किया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी।
आगे कह रहा है उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में नव हिंदूवाद के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि थे। तो नव हिंदूवाद के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि थे स्वामी विवेकानंद। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B Swami Vivekananda. Swami Vivekananda का वास्तविक नाम जो था वो था नरेंद्र नाथ दत्त। इनका एक कथन है जो बहुत इंपॉर्टेंट है और ख़ास करके आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। इन्होंने एक चीज़ कहा था कि उठो जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष्य प्राप्त नहीं हो जाता है। तो इस चीज़ को कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जहाँ पे आप लोग पढ़ते होंगे, स्टडी टेबल होगा, वहाँ पे एक लिख के चिपका लीजिएगा, उठो जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष्य जो है वो प्राप्त नहीं हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 54, कह रहा है कि किस वर्ष स्वामी विवेकानंद ने विश्व धर्म संसद में भाग लिया था? तो विश्व धर्म संसद में उन्होंने भाग लिया था अठारह सौ तिरानवे में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ तिरानवे में। आगे कह रहा है रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना जो है वो स्वामी विवेकानंद के द्वारा, और कब हुआ था? अठारह सौ संतानवे में। साथ ही साथ एक याद रखिएगा अठारह सौ सतासी में इन्होंने बेलूर मठ की भी स्थापना किया था, कलकत्ता में है बेलूर मठ। आगे कह रहा है रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ संतानवे ईस्वी में किसने किया था? तो स्वामी विवेकानंद ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए विवेकानंद। आगे कह रहा है शारदा मणि कौन थी? तो शारदा मणि कौन थी? रामकृष्ण परमहंस की पत्नी थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B Ramakrishna Paramahamsa की पत्नी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित है। तो दयानंद सरस्वती जो है वो 1875 में आर्य समाज की स्थापना करते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है option number B Arya Samaj. कह रहा है आर्य समाज की स्थापना का वर्ष है तो कब? 1875। फिर कह रहा है कि वेदों के पुनरुत्थान का श्रेय जो है वो किसको है? तो वेदों की ओर लौटो, वेदों ही समस्त ज्ञान का स्रोत है, यह सब किनके द्वारा कहा गया था? यह सब स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा ही कहा गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है option number C Swami Dayanand Saraswati. आगे कह रहा है कि वेदों की ओर चलो किसने कहा था? तो वेदों की ओर चलो किसने कहा था? तो दयानंद सरस्वती ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B Dayanand Saraswati. याद रखिएगा इनके बचपन का नाम क्या था? मूल शंकर था। देखिए अगर कोई आपसे वास्तविक नाम पूछ दे विवेकानंद का, तब उनका वास्तविक नाम था नरेंद्र नाथ दत्त, और दयानंद सरस्वती का मूल नाम था क्या? मूल शंकर, बचपन का नाम। आगे कह रहा है कि निम्न में से कौन जो है वो भारत का मार्टिन लूथर कहलाता है? तो भारत का आ, मार्टिन लूथर कहलाते हैं स्वामी दयानंद सरस्वती। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए। आगे कह रहा है सत्यार्थ प्रकाश की रचना जो है वो की गई थी। तो सत्यार्थ प्रकाश की रचना जो है वो स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D Swami Dayanand Saraswati. और स्वामी दयानंद सरस्वती के विचार जो है वो इसी पुस्तक में वर्णित हैं। मूलतः जो है वो यह पुस्तक जो है वो हिंदी भाषा में लिखी गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 64, कह रहा है सत्यार्थ प्रकाश जो है वो पवित्र पुस्तक है, तो यह जो है वो आर्य समाज की पवित्र पुस्तक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए आर्य समाज। कह रहा है कि निम्नलिखित संगठनों में से किसने शुद्धि आंदोलन का समर्थक किया था? तो शुद्धि आंदोलन का समर्थक जो है वो आर्य समाज के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A Arya Samaj. Arya Samaj जो है वो धर्म परिवर्तित हिंदुओं को हिंदू धर्म में वापसी हेतु शुद्धि शुद्धि आंदोलन का समर्थन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किसने कहा था कि अच्छा शासन जो है वो स्वशासन का स्थापन नहीं है? ये किसने कहा था? तो स्वामी विवेक स्वामी दयानंद ने कहा था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C Swami Dayanand. Swami Dayanand का ही कहना था कि बुरे से बुरा देसी राज्य जो है वो अच्छे से अच्छे विदेशी राज्य से अच्छा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग किया और हिंदी को राष्ट्रभाषा माना? तो किसने? स्वामी दयानंद ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B Swami Dayanand ने स्वराज शब्द का प्रयोग किया था सर्वप्रथम। और एक तो आप लोगों को याद ही होगा कि 1906 के कलकत्ता अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी। आगे कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज की स्थापना की थी? तो महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज की स्थापना जो है वो आत्माराम पांडुरंग ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए प्रार्थना समाज की स्थापना जो है वो 1867 में बम्बई में आचार्य केशव चंद्र सेन की प्रेरणा से आत्माराम पांडुरंग के द्वारा किया गया था। आगे कह रहा है कि महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज का मुख्य संचालक कौन था? तो प्रार्थना समाज का मुख्य संचालक थे एम जी रानाडे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। कह रहा देव समाज का संस्थापक निम्न में से कौन था? तो देव समाज का संस्थापक थे शिव नारायण अग्निहोत्री। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। और देव समाज का स्थापना कब हुआ था? अठारह सौ सतासी में। और कहाँ हुआ था अगर पूछ ले तब लाहौर में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किसने 1873 में सत्य शोधक समाज की जो है वो स्थापना किया था? तो सत्य शोधक समाज की स्थापना जो है वो ज्योतिबा फूले के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B Jyotiba Phule के द्वारा। ज्योतिबा फूले के से एक चीज़ और याद रखिएगा, इन्होंने अठारह सौ इक्यावन में बालिका विद्यालय की भी स्थापना किए थे। आगे कह रहा है गुलामगिरी का लेखक कौन था? तो गुलामगिरी का लेखक कौन थे? ज्योतिबा फूले। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B Jyotiba Phule. और ज्योतिबा फूले की पत्नी का नाम था सावित्रीबाई फूले, जो कि भारत की प्रथम महिला अध्यापिका थीं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि महात्मा ज्योतिबा फूले द्वारा किस संगठन की स्थापना की गई थी? तो किसके द्वारा सत्यशोधक समाज किया गया था और कब? अठारह सौ तिहत्तर में किया गया था। क्लियर है? चलिए आगे कह रहा है कि पिछड़े वर्गों का उत्थान किसका मुख्य कार्यक्रम था? तो पिछड़े वर्गों का उत्थान जो है वो सत्यशोधक समाज का मुख्य कार्यक्रम था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी।
आगे कह रहा है कि वह बंगाली नेता कौन था जिसने सामाजिक धार्मिक सुधारों का विरोध किया और रूढ़िवादिता का समर्थन किया? कौन था? वो थे राधाकांत देव। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A Radhakant Dev. Next question कह रहा है कि राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक कौन थे? तो राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक थे शिवदयाल साहब। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी। आगे कह रहा है महाराष्ट्र के किस सुधारक को लोकहितवादी कहा जाता है? तो लोकहितवादी किसको कहा जाता है? यह कहा जाता है गोपाल हरि देशमुख को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D Gopal Hari Deshmukh. यह जो थे वो राष्ट्रीय आत्मनिर्भरता के समर्थक के रूप में हाथ से बुने हुए खादी के वस्त्र पहनकर अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में दिल्ली दरबार में भी उपस्थित हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि 19वीं सदी के महानतम पारसी समाज सुधारक कौन थे? तो उनका नाम है बहरामजी एम मालाबारी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D Behramji M Malabari से याद रखिएगा, इन्होंने बाल विवाह प्रथा को वैधानिक रूप से समाप्त करने के लिए प्रसिद्ध हैं ये। आगे कहा जा कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने प्रमुख रूप से विधवा पुनर्विवाह के लिए संघर्ष किया और उसे कानूनी रूप से वैध बनाने में सफलता प्राप्त की? तो यह किया है ईश्वरचंद विद्यासागर ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है option number B Ishwarchand Vidyasagar ने। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि 1843 के एक्ट पाँच ने किस बात को गैर कानूनी बना दिया? तो यह जो है वो गुलामी या फिर आप उसको दास्ता कह सकते हैं, उसको गैर कानूनी बना दिया। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। और उस समय शासनकाल किसका था, कभी कभी यह भी पूछ लिया जाता है, तो याद रखिएगा यह लॉर्ड एलनबरो के काल में हुआ था। आगे कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने 1872 में नेटिव मैरिज एक्ट को पारित कराने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो यह निभाए थे केशव चंद्र सेन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C Keshav Chandra Sen. और इस एक्ट से लड़कियों के लिए विवाह की जो न्यूनतम आयु थी वो थी चौदह वर्ष और लड़कों के लिए जो न्यूनतम आयु थी वो अठारह वर्ष निर्धारित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि अब बाल विवाह प्रथा को नियंत्रित करने हेतु अठारह सौ बहत्तर के सिविल मैरिज एक्ट ने लड़कियों के विवाह की न्यूनतम उम्र कितना? तो अभी हम लोगों ने देखा था लड़कियों का चौदह और लड़कों का अट्ठारह। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए चौदह वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि शारदा अधिनियम शारदा अधिनियम के अंतर्गत लड़कियों एवं लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु क्रमशः कितनी निर्धारित की गई थी? तो शारदा अधिनियम के अंतर्गत चौदह वर्ष लड़कों का सॉरी लड़कियों का और अठारह वर्ष जो है वो लड़कों का। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। कह रहा शारदा एक्ट संबंधित था, तो शारदा एक्ट जो था वो बाल विवाह प्रतिबंध से। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए। फिर कह रहा है भारत में थियोसॉफिकल सोसाइटी की सफलता मुख्यतः थी। तो भारत में थियोसॉफिकल सोसाइटी की मुख्य सफलता जो थी वो एनी बेसेंट के कारण थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A Annie Besant के कारण। एक चीज़ और याद रखिएगा, वो डेट है 1889। 1889 में ही एनी बेसेंट जो है वो थियोसॉफिकल सोसाइटी की सदस्य बनी थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने किया था? तो सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना जो है वो गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा, और कब किया गया था? तो 1905 में किया गया था। आगे कह रहा है बहुजन समाज का संस्थापक कौन था? तो बहुजन समाज का संस्थापक थे मुकुंदराव पाटिल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B, Mukundrao Patil. Next question कह रहा है कि किसके द्वारा मंदिरों में प्रवेश के अधिकार की मांग की प्रस्तुति के कारण 1899 में तिरुनेलवेली में भयंकर दंगे हुए थे? तो ये होगा नडारों के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B. Next question कह रहा है कि किसने कहा कि यदि भगवान अस्पृश्यता को सहन करते हैं तो मैं उन्हें कभी भगवान नहीं मानूंगा? यह कथन किनका है? तो यह कथन जो है वो बाल गंगाधर तिलक के का है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B, Bal Gangadhar Tilak. Bal Gangadhar Tilak से याद रखिएगा, तिलक को लोग पराया लोकमान और भारत का बेताज बादशाह कहते थे। आगे कह रहा भारत में नारी आंदोलन इनकी प्रेरणा से प्रारंभ हुई। नारी आंदोलन ज्योतिबा फूले। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D, Jyotiba Phule. देखिए लेकिन अगर इसके ऑप्शन में रमाबाई होता, ध्यान रखिएगा, अगर रमाबाई ऑप्शन में होता तो रमाबाई आपका पहला आंसर होता। रमाबाई नहीं है इसलिए ज्योतिबा फूले इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में जिस राजनीतिक संगठन की स्थापना 1838 में हुई उसका नाम क्या था? तो 1838 में किसका? लैंड होल्डर सोसाइटी यानी जमींदारी एसोसिएशन की। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D, land holder society या फिर जमींदारी एसोसिएशन। फिर कह रहा है भारत संघ यानी इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? तो इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक थे सुरेंद्रनाथ बनर्जी, और कब? 1876 में। सुरेंद्रनाथ बनर्जी को क्या कहा जाता है? इनको बिना ताज का बादशाह कहा जाता है। आगे क्वेश्चन कह रहा है कि राष्ट्रीय कांग्रेस के पूर्व सबसे प्रमुख संस्था कौन थी? तो यह थी इंडियन एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D, Indian Association of Calcutta. आगे कह रहा है कि सुरेंद्रनाथ बनर्जी द्वारा स्थापित उस संगठन का नाम बतलाइए जिसका 1886 में इंडियन नेशनल कांग्रेस में विलय हो गया, उसका नाम है इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D, Indian National Conference. Next question कह रहा है कि निम्नलिखित भारतीय नेताओं में से कौन एक जो है वो ब्रिटिश द्वारा इंडियन सिविल सर्विसेज से बर्खास्त किया गया था? तो बर्खास्त किनको किया गया था? सुरेंद्रनाथ बनर्जी को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे कह रहा है राजनीतिक सुधारों को लेकर विरोध करने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो उनका नाम था राजा राम मोहन राय। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C, Raja Ram Mohan Roy. देखिए बिपिन चंद्र पाल की जो पुस्तक है उसमें लिखा हुआ है कि भारत में राजनीतिक स्वतंत्रता का संदेश जो है वो सबसे पहले राजा राम मोहन राय ने दिया था। कहीं कहीं आपको इसका आंसर जो है वो सुरेंद्रनाथ बनर्जी मिल जाएगा, लेकिन वो आयोग जो है वो नहीं मानता है, ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की थी। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो है वो भारतीय सिविल सेवा के एक सेवानिवृत्त ब्रिटिश अधिकारी थे, उनका नाम था ए ओ ह्यूम। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A, A O Hume. Next question कह रहा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक थे। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक क्या थे? एक रिटायर्ड ब्रिटिश अधिकारी थे, मतलब असैनिक सेवक। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A. Next question कह रहा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई वर्ष अठारह सौ पचासी में और किसके द्वारा? तो ए ओ ह्यूम के द्वारा। आगे कह रहा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन की अगर बात कीजिएगा तो हुआ था बम्बई में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, मुंबई में। आप लोगों को याद ही होगा कि यह जो था वो पुणे में आयोजित किया जाना था, लेकिन प्लेग नामक एक बीमारी फैल जाती है और उसके बाद इसका आयोजन जो है वो मुंबई में किया जाता है, जिसकी अध्यक्षता जो है वो डब्ल्यू सी बनर्जी के द्वारा, और कुल इसमें बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लेते हैं। पहला अधिवेशन कहाँ? मुंबई में। कब? 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को बम्बई में एक गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय था, उसी में आयोजित किया गया था। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो आप लोग एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो आप लोगों को पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलते रहें। Thanks for watching.